रूस और यूक्रेन के बीच आज तीसरे दौर की वारता होने वाली है लेकिन जिस तरह से बीटे बारह दिनों से जंग जारी है और रूस के राश्पती पुतिन के जो बारूदी तेवर हैं उसे देखते वे दोनों देशों के बेच सुलह आसार कम ही नज़र आ रहे हैं और ऐसे में रूस पर दबाव बढ़ाने के लिए अमेरिका ने बड़ा कदम उठाया है अमेरिकी सैनिकों के जथे जर्मनी पहुचने लगें बाइडन ने जर्मनी में 7000 सैनिकों को भेजने का फैसला किया था और उन सैनिकों का अब जर्मनी आना शुरू भी हो गया है सैलिको के जर्मनी पहुँचने का ये वीडियो अमेरिकी सेना की ओर से रिलीज किया गया है और बताया गया है कि ये सब नाटो देशों की सुरक्षा और रूस की आख्रमक्ता सनिपटने के लिए है